नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे Amazon Business के बारे में। अगर आप वहां से कुछ सामान खरीदने वाले हैं तो ये वीडियो पूरा देख लीजिए, नहीं तो आपको पछताना पड़ सकता है, जैसे मैं फ़िलहाल अभी पछता रहा हूं। तो मैं आपको बता दूं, कुछ सामान मैंने खरीदा था, उसका जो टैक्स इनवॉइस बिल था आपको बताना चाहूँगा, जिसके लिए Amazon Business पे लोग परचेज करते हैं, क्योंकि वहाँ पर जीएसटी आप क्लेम कर सकते हैं। जो टैक्स इनवॉइस वहाँ पर मिलता है तो आप उसको अपनी कंपनी में, यानी कि जो जीएसटी दे करके आप बिजनेस अकाउंट बनाते हैं अमेज़ोन पे, उसी जीएसटी पे आपका बिल आता है उस नाम से, उस कंपनी के नाम से, और उसको जब आप अपनी कंपनी का रिटर्न फाइल करते हैं, यानी कि जीएसटी की रिटर्न की यहाँ पे बात हो रही है, इनकम टैक्स की नहीं, तो जीएसटी की रिटर्न जब आप फाइल करते हैं तो वहाँ पे जीएसटी इनपुट जो होता है वो क्लेम कर सकते हैं। और अगर आपको जितना टैक्स आपका बन रहा है उसमें अगर जो परचेज़ है Amazon Business है उसका उतना ही टैक्स है तो टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा, और साथ ही साथ अगर ज़्यादा टैक्स बन रहा है तो कुछ टैक्स आप माइनस कर सकते हैं। ये आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे अगर आप खुद फाइल करते हैं जीएसटी रिटर्न, या फिर अकाउंट्स अकाउंटेंट के साथ आप बैठते हैं और जीएसटी रिटर्न फाइल करवाते हैं, या फिर अगर आप बिजनेस करते हैं और आपके आप कंपनी चलाते हैं तो आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। आपको बताना चाहूँगा कि जो Amazon Business Account था वहाँ से जो मैंने सामान ख़रीदा था, वहाँ पर जो बिल मुझे आया उस जीएसटी को जब मैं चेक करा ऑनलाइन, और मैं अपनी जो जो शारदा शारदा इंटरप्राइजेज़ के नाम से जो कंपनी है आप, आपको पता ही होगा, तो उसके नाम से ही यानी कि बिजनेस अकाउंट बनाया था अमेज़ोन पर, Amazon Business Account. तो वहाँ पर जो बिल आया वो जो जिस भी जीएसटी से आया, जिन्होंने मुझे सेल किया वो प्रोडक्ट, उसमें उनका जीएसटी ऑलरेडी सस्पेंडेड था। तो आपका जब भी प्रोडक्ट कभी भी आपको रिसीव हो तो आपको वहाँ पर सबसे पहले क्या चेक करना है, जैसे ही सामान आपका डिलीवर हो जाए वहाँ पर ऑनलाइन पोर्टल पे जाना है जीएसटी के, और जीएसटी चेक करना है कि जिसका जिससे भी आपने सामान ख़रीदा है Amazon Business से, उनका जीएसटी एक्टिव है या नहीं। आपको बताना चाहूँगा जो मैंने प्रोडक्ट ख़रीदा, जो सामान ख़रीदा, उसका जो सेलर था उनका जीएसटी जो था वो सस्पेंडेड था। अब जब मैं रिटर्न फाइल करने बैठा 20 तारीख को, 20 तारीख डेट होती है लास्ट डेट थ्री बी की, और आर वन तो ग्यारह तारीख होती है आजकल पिछले कुछ महीनों से, तो वहाँ पर देख रहा हूँ कि वहाँ पर इनपुट नहीं आया हुआ है। और ये प्रॉब्लम तब आती है जब आप अमेज़ोन से परचेज़ कर लेते हैं बिजनेस से, और सामने जिससे आपने परचेज़ किया है, जिसने आपको बिल दिया है, अगर उसका जीएसटी कैंसिल है तो आपको वो इनपुट नहीं दे पाएगा। इनपुट नहीं देगा तो आप इनपुट क्लेम क्लेम भी नहीं कर पाएंगे अपने जीएसटी में। तो यही आपको इस वीडियो में समझा रहा हूँ कि जैसे ही आप Amazon Business से कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदें, आप अपना जीएसटी जो वहाँ पर दिया है वो तो चेक ही कर लें सबसे पहले बिल में कि आपका जीएसटी डला है या नहीं, बिल सही से है या नहीं। उसके बाद जिस जिससे भी आपको परचेज़ आया है, यानी कि जिसने भी आपको सेल किया है Amazon Business पे, उनका जीएसटी भी लग करके आता है बिल में। वो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। तो उनका जीएसटी ऑलरेडी सस्पेंडेड था, हालांकि जीएसटी नंबर वगैरह मिटा दूंगा क्योंकि पर्सनल डिटेल्स हो सकती हैं। तो वहाँ पर आपको जो मेन है, जो जो मेन बात आपको समझा रहा हूँ वो आप समझ सकते हैं कि वहाँ पर आपको जीएसटी ज़रूर चेक कर लेना है। कोई भी Amazon Business से आप प्रोडक्ट खरीदते हैं तो हो सकता है आपको भी, अब जैसा कि मैंने फिर उसके बाद क्वायरी जनरेट की, कस्टमर केयर सपोर्ट मांगा, फिर उसके बाद जाकर के उन्होंने कहा कि 50 डेज़ का टाइम होता है, उसके बाद क्वायरी जनरेट होती है, उससे पहले ही मैसेज आ चुका है, लेकिन 10 से 15 दिन इसमें लग गए क्योंकि रिटर्न फाइल करनी थी और इनपुट शो नहीं हो रहा था जीएसटी पोर्टल पे। तो बिना इनपुट शो हुए अगर आप क्लेम कर लेते हैं तो वो पेनल्टी आप पे लगती है, प्लस वो जो टैक्स होता है वो आपको पे करना होता है जो आपने एक्स्ट्रा क्लेम किया होता है। ठीक है, तो उस हिसाब से आप जब भी Amazon Business से ख़रीदते हैं कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी सामान, तो सबसे पहले जो बिल आता है आपके पास उसमें जो जीएसटी यानी कि जिसने आपको सेल किया है वो ज़रूर चेक कर लें। और चेक करने के बाद अगर वो मेरी तरह अगर सस्पेंडेड है तो आप कस्टमर केयर सपोर्ट ले सकते हैं, लेकिन उसी वक्त आपको सात दिन का टाइम भी मिलता है रिटर्न करने का। तो ये आपकी इच्छा है कि आप कस्टमर सपोर्ट लेकर के उसको ठीक करेंगे, उसको बिल सही करवाएंगे। हालांकि इस टॉपिक पे दोबारा वीडियो बनाऊंगा कि जीएसटी का बिल दोबारा से मुझे रिवाइज होकर के मिला जो जीएसटी एक्टिव था उससे या नहीं। लेकिन जैसे ही आपको प्रोडक्ट डिलीवर होता है Amazon Business से तो सबसे पहले आपको जीएसटी चेक करना है, क्योंकि जीएसटी जो मैंने चेक किया, जो मुझे बिल मिला Amazon Business से, वो सस्पेंडेड था। उसके बाद मुझे अब वेट करना है। हालांकि जो कस्टमर सपोर्ट है उनका ये कहना है कि आप क्लेम कर लीजिए, आपको बिल रिवाइज मिल जाएगा और आपको आपकी जो सोल आपका जो प्रॉब्लम है वो उसका सॉल्यूशन ज़रूर होगा। और ऐसा मैसेज भी आया है कि वो उसको रिसॉल्व करने में लगे हुए हैं और वो मुझे इनपुट जो है वो जीएसटी पोर्टल पे आ जाएगा और जो मैंने क्लेम किया है जैसा कि कस्टमर केयर ने कहा था उस हिसाब से सारा कुछ बराबर हो जाएगा, यानी कि ठीक हो जाएगा। लेकिन इन सब झंझटों से बचने के लिए आपको सबसे पहले आपको अपना जो बिल है उसका जीएसटी चेक करना है कि उनका जो जीएसटी है वो चल रहा है, एक्टिव है या नहीं। ऐसा ही केस हुआ था, एक और प्रोडक्ट लिया था तो उनको मैंने मैसेज किया था, तो उन्होंने 11 तारीख डेट होती है जीएसटी आर वन की सेल की किसी भी कंपनी की, तो वहाँ पर उन्होंने जैसे ही मैंने उनको मैसेज किया था तो उन्होंने तो फाइल कर दिया था और मुझे जीएसटी पोर्टल पे दिख गया था और मैंने क्लेम भी कर लिया था। लेकिन अगर आप पहली बार परचेज़ कर रहे हैं या फिर आप जब भी परचेज़ करें एक बार ज़रूर जीएसटी चेक कर लें किनका जिनसे आपको परचेज मिला। इस वीडियो फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि सबसे पहले आपको क्या करना है Amazon Business से आप सामान खरीदते हैं तो। शॉर्ट में बात करूँ तो जैसे ही आप परचेज करें, जीएसटी इनपुट के लिए ही Amazon Business से परचेज किया जाता है। एडवर्टाइजमेंट भी की जाती है Amazon Business को लेकर के कि आप इनपुट ले सकते हैं, जीएसटी बचा सकते हैं या जीएसटी सेव कर सकते हैं आप। तो उस उसको मद्देनज़र रखते हुए आप जैसे ही बिल आए आप उसको चेक करिए, सस्पेंड नहीं सस्पेंड तो नहीं है कहीं, या कुछ इनएक्टिव भी हो जाता है कई बार जीएसटी, तो ऐसा कुछ है तो आप या तो सामान रिटर्न कर सकते हैं या फिर आप कस्टमर सपोर्ट ले सकते हैं। अभी फिलहाल मैंने कस्टमर सपोर्ट लिया है, देखते हैं उसका सोल्यूशन क्या होता है, वीडियो आप तक पहुंचेगी। इस वीडियो फिलहाल इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। नमस्कार। कुछ पूछना है मुझसे जो रह गया हो इस टॉपिक के बारे में या आपको लगता है कुछ पूछना है तो कमेंट कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।